अगर आप भी wholesale business से जुड़े हैं तो आपके सामने भी inventory management से जुड़ी दक्कतें आई ही होंगी जैसे की inventory का समय पर नविकने के कारण expire होना, खराब हो जाना, उसकी बढ़ती हुई cost आदी आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि अपने wholesale business की inventory या stock को कैसे manage करें कुछ ऐसे तरीखें जिनसे आसानी से आप अपनी inventory को manage कर सकते हैं तो वीडियो को अंतक देखें, चानल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें इन्वेंटरी management methods wholesale business में inventory management के दो सबसे असरदार तरीखें हैं फीफो और लीफो फीफो और लीफो ऐसे तरीखें हैं जो एक store या फिर वेयर हाउस में inventory को उनकी खरीद की तारीख के हिसाब से manage करते हैं फीफो होता क्या है? जैसा कि नाम से आप जान सकते हैं first in first out जैसे आप फीफो के नाम से जानते हैं फीफो inventory management का एक ऐसा तरीखा है जो कि खरीद की तारीख के मताबिक material को पहले consume करता है मतलब कि जो material पहले आया है उसे पहले बेजा जाएगा जैसे कि अगर कोई material एक को आया है, कोई 15 को और कोई 30 को तो जो एक को आया है वो पहले बेजा जाएगा उसके बाद 15 का फिर आखिर में 30 का बेजा जाएगा लीफो क्या होता है? लीफो फीफो से एकदम उर्टा है ये inventory management का एक ऐसा तरीखा है जिसमें जो material आखिर में आया है यानि कि जो सामान warehouse में या फिर स्टोर में आखिर में आया है वो पहले इस्तमाल होगा या बेजा जाएगा जिसे हम last in, first out या लीफो के नाम से जानते हैं इस method में जो wholesalers हैं वो जो material पहले से warehouse में पड़ा है उसी में नया लाया हुआ material आट कर देते हैं ऐसे में जो material last में आया है उसे पहले consume या फिर बेजा जाता है इस तरीके को लीफो कहा जाता है अगर नये material के आने से पहले पुराने material को अलग करके फिर नये material को add किया जाता है तो पहले पुराने material को बेजा जाए तो इसे फीफो के नाम से जाना जाता है फीफो लीफो में से फाइदे मंद सिस्टम फीफो सिस्टम आपके बिजनस के लिए सबसे फार्देमंद है क्योंकि इसमें पुराना सामान पहले इस्तिमाल होता है और नया वाला बाद में इससे आपका हिसाब किताब रखना भी आसान हो जाता है इस सिस्टम में पुराने सामान के खराब होने के चांसस कम होते है क्योंकि वो समय पर इस्तिमाल हो जाता है इसका एक और फायदा है कि आप मारकेट के साथ बने रहते हैं पुराना सामान समय पर इस्तिमाल होने से अगर कोई भी चीज मारकेट में नहीं आई है तो आप उसे आसानी से खरीद कर बेच सकते हैं तो आज हमने इस वीडियो में आपको Inventory Management के दो Methods के बारे में बताया आप अपने Wholesale Business में Fee4 System का इस्तिमाल करें ताकि आपकी Inventory समय पर खत्म हो और उसकी Cost भी कम हो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और Wholesale Business Tips के लिए कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं Okay Credit, Business Okay है